Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर में हम हमारी 10 question series को आगे बढ़ाएंगे और इसके अंतर्गत आज हमारा ये नाइनटीन्थ नंबर का लेक्चर रहने वाला है। ठीक है, 19वां लेक्चर ये हमारा रहेगा। इसके पहले हमने 18 लेक्चर ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं, तो यदि आपने प्रीवियस videos नहीं देखे हैं तो आप हमारी playlist को फॉलो कर सकते हैं और ये सारे लेक्चर देख सकते हैं। इस सीरीज के माध्यम से बच्चों आपका किसी भी टॉपिक का बहुत अच्छा रिवीजन होने वाला है। ठीक है, चलिए तो सीधे हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, इनमें से किसे कयाल कहा जाता है? ठीक है, ऑप्शन देखते हैं, उड़ीसा के लैगून, आंध्र प्रदेश के लैगून, केरल के लैगून या फिर महाराष्ट्र के लैगून। ठीक है, इंग्लिश में भी क्वेश्चन लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों सी, जो केरल के लैगून होते हैं इनको ही क्या बोला जाता है, इनको ही कयाल बोला जाता है। ठीक है, अब ये क्या है, केरल के लैगून, ये खारे पानी की बच्चों झीलें होती हैं। ठीक है, तटीय क्षेत्रों में होती हैं जिनको हम लैगून बोलते हैं। थोड़ा सा और अच्छे से समझते हैं। ये देखिए, ये केरल राज्य है और यहाँ पर जो झीलें होती हैं खारे पानी की लैगून झीलें होती हैं, है ना, इनको ही क्या बोला जाता है, इनको ही कयाल बोला जाता है। कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और आगे भी यहाँ से क्वेश्चन के आने की संभावना बहुत ज़्यादा है, आपको पता होना चाहिए। एक बार लैगून को अच्छे से समझ लेते हैं। देखिए, तटीय क्षेत्रों में क्या होता है बच्चों, तटीय क्षेत्र मतलब जो क्षेत्र समुद्र से लगता है, है ना, उसको तटीय क्षेत्र बोलते हैं, कोस्टल एरिया बोलते हैं। ठीक है, तो तटीय क्षेत्रों में जब समुद्र का पानी अंदर इस प्रकार से एंटर कर जाता है, मान लीजिए ये स्थलीय क्षेत्र है, ये स्थलीय क्षेत्र है, ठीक है, और ये समुद्री क्षेत्र है, ठीक है, समुद्री क्षेत्र है। तो समुद्री क्षेत्र का जल जब स्थलीय भागों में अंदर एंटर हो जाता है और अवसादों के निक्षेप के कारण धीरे धीरे यह इस समुद्री भाग से अलग हो जाता है, तो एक प्रकार की झील बन जाती है जो कि खारे पानी की होती है, समुद्र के जल से ही बनी एक झील होती है, उसको ही हम बोलते हैं लैगून झीलें। बहुत सारी लैगून झीलें देखने को मिलती हैं, जैसे यहाँ उड़ीसा में आपको चिल्का मिलेगी, है ना, केरल में बेम्बनाद अष्टमुदी झील देखने को मिलेंगी, ठीक है, यहाँ पर पुलिकट लेक आपको देखने को मिलेगी आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की बॉर्डर पर। तो ऐसी बहुत सारी झीलें हैं, आगे भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान जो है ये किस झील पर स्थित है? ठीक है, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डबल ट्रिपल स्टार इसमें आपको लगाना है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, बूलर झील, लोकटक झील, सांवर झील या फिर लोनार झील। तो इसका आंसर हो जाएगा लोकटक झील मणिपुर। ठीक है, लोकटक झील कहां पर है? मणिपुर में है, नॉर्थ ईस्ट का एक राज्य है छोटा सा मणिपुर, तो मणिपुर में ही केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान या फिर नेशनल पार्क स्थित है। इसे फ्लोटिंग नेशनल पार्क या फिर तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान भी कहा जाता है। ठीक है, थोड़ा सा आप इसमें इमेज में देख सकते हैं, इस प्रकार का कुछ ये नेशनल पार्क है जिसको केबुल लामजाओ नेशनल पार्क बोलते हैं। और ये जो झील आपको दिख रही है इसको हम बोलते हैं लोकटक झील, जो कि मणिपुर पर स्थित है। दोनों क्वेश्चन बनते हैं, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क भी पूछते हैं और लोकटक झील भी पूछते हैं। इसके अलावा एक और क्वेश्चन आता है कि जो कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क है, ये किस लिए जाना जाता है? तो एक तो तैरता हुआ नेशनल पार्क है, है ना, आप देख ही पा रहे होंगे। इसके अलावा जो सांगाई हिरण होता है, सांगाई हिरण क्या होता है बच्चों, इसको डांसिंग डियर भी बोलते हैं, ठीक है, सांगाई हिरण, डांसिंग डियर इसको हम बोलते हैं। तो सांगाई हिरण एकमात्र ऐसा नेशनल पार्क है जहां पर ये पाया जाता है, याद रखना है, डांसिंग डियर बोलते हैं। एक टाइम पे ऐसा माना जाता था 1950 के आसपास कि जो ये सांगाई हिरण है ये समाप्त हो चुके हैं, लेकिन इनको जो कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क है यहाँ पर देखा गया और खोजा गया, ठीक है, तो याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर, भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? फ्रेश वाटर की सबसे बड़ी लार्जेस्ट लेक, ठीक है, चिल्का नहीं, ये तो लैगून झील है या फिर खारे पानी की झील है सबसे बड़ी। बूलर, लोकटक या फिर सांवर। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों बी, जो बूलर लेक है, ठीक है, बूलर लेक कहां पर है? जम्मू कश्मीर में ये स्थित है बूलर लेक, ठीक है। तो ये बच्चों भारत की फ्रेश वाटर या फिर मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, आपको याद रखना है। सैकड़ों बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। इसके अलावा इसके किनारे से होकर के या फिर इससे होकर के कौन सी झेलम नदी भी प्रवाहित होती है, ठीक है, या फिर ऐसा बोल लीजिए झेलम नदी के किनारे ये स्थित है या फिर इससे होकर के झेलम नदी निकलती है और मीठे पानी की सबसे बड़ी ये झील है जम्मू कश्मीर में अवस्थित है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? लोनार झील या फिर लोनार लेक, ठीक है, किस स्टेट में सिचुएटेड है या फिर लोकेटेड है? हिमाचल प्रदेश, केरल, महाराष्ट्र या फिर आंध्र प्रदेश। अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आता, आता है ये क्वेश्चन। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, महाराष्ट्र राज्य में आपको लोनार झील देखने को मिलती है, ठीक है, लोनार लेक। इसके अलावा जो बच्चों लोनार झील है ये कैसी झील है? ये उल्का पिंड, जो उल्का पिंड होते हैं, ठीक है, इसके पृथ्वी पर टकराने के पश्चात बनी है, ठीक है। जब उल्का पिंड पृथ्वी से टकराए तो एक गहरे गर्त का निर्माण हुआ और समय के साथ जब उसमें जल भर गया तो उससे एक झील बन गई जिसको हम बोलते हैं लोनार झील। तो ऐसा भी क्वेश्चन आता है, ऐसी कौन सी झील है भारत की जो कि उल्का पिंड के पृथ्वी पर टकराने के पश्चात बनी है? तो कौन सी वो झील है बच्चों? वो झील है महाराष्ट्र में स्थित लोनार झील, महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले के अंतर्गत ये आती है। इसके अलावा इस पर मैंने एक पूरा लेक्चर भी बना रखा है कि कैसे उल्का पिंड के पृथ्वी पर टकराने के पश्चात झील बनती है, फिर कैसे डायनासोर खत्म हो गए थे, या फिर इनको टूटता हुआ तारा भी बोलते हैं उल्का पिंड वगैरह को। तो इस पर पूरा का पूरा एक मेरा लेक्चर है, आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। चलिए ये देखिए लोनार झील है, आप यहाँ पर एक बार देख सकते हैं, ठीक है, महाराष्ट्र राज्य है यहाँ पर और महाराष्ट्र का बुल्ढाना जिला है और यहाँ पर ही लोनार लेक आपको देखने को मिलती है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी रहती है कई बार। एक बार इसका जैसे पानी चेंज हो गया था, पानी का कलर गुलाबी हो गया था, पिंक हो गया था, तब भी ये न्यूज़ में थी क्योंकि यहाँ पर जो शैवाल वगैरह हैं उसके कारण, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा आपको अपडेट देना चाहूँगा। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। इसके अलावा हमारा Crazy GkTrick है ना, Crazy GkTrick का एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सक-, कर सकते हैं। इन दोनों एप्लीकेशन पर आप डिफरेंट टाइप के कोर्सेज अवेल कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं, ठीक है। हमारे बच्चों एक आरंभ बैच अभी स्टार्ट हुआ है जो कि जीएस का फाउंडेशन बैच है। यहाँ पर आपको अलग-अलग हमारी जीएस की एक्सपर्ट फैकल्टी गाइड करेगी और टीच करेगी, जैसा कि मैं वहाँ पर geography पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो आप मुझसे geography पढ़ना चाहते हैं तो आरंभ बैच में भी पढ़ सकते हैं, इसके अलावा इंडिविजुअल बैच में भी आप geography पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो अभी रिसेंट में ही ये हमारा बैच स्टार्ट हुआ है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा बैच है। अपने जीएस को, अ, फाउंडेशन को मजबूत करने के लिए आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप मुझसे geography पढ़ना चाहते हैं, इंडियन हो या फिर वर्ल्ड हो, तो आप रूट एप्लीकेशन पर मुझसे, अ, geography पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपको मेरे रिकॉर्डेड बैच भी मिल जाएंगे, इसके अलावा लाइव बैच भी आपको मेरे हमारी रूट एप्लीकेशन पर और Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे, ठीक है। करना क्या है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, बाकी सारी डिटेल आपको एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए आपको हमारा नंबर भी यहाँ पर मिल जाएगा, तो आप नंबर वगैरह भी ये कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस झील में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है? ठीक है, सतीश धवन सैटेलाइट स्टेशन, ठीक है, अंतरिक्ष केंद्र। तो इसको भी हम देख लेते हैं, space centre, Satish Dhawan space centre, पुली, पुलिकट, नक्की झील, चोलामू या फिर रूपकुंड। तो जो पुलिकट लेक है या फिर पुलिकट झील है बच्चों, इस झील पर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र या फिर सतीश धवन स्पेस सेंटर स्थित है, ठीक है, याद रखना। अब पुलिकट झील कहां पर है, तो इसको जरा हम मैप में देख लेते हैं। काफी महत्वपूर्ण, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डबल ट्रिपल स्टार लगा लेना। जितने भी क्वेश्चन बच्चों मैं यहां पर लाया हूं, आने वाले क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं ये सारे क्वेश्चन, ठीक है। देखिए यहां पर देखिए ये, ठीक है, ये आंध्र प्रदेश है, ठीक है, इसके अलावा यहां पर ये तमिलनाडु है, ठीक है। इन दोनों राज्यों की बॉर्डर पर ज्यादा हिस्सा इसका आंध्र प्रदेश में ही आता है। तो यहां पर आपको ये पुलिकट झील देखने को मिलती है, जो कि एक खारे पानी की लेगून झील है, जो अभी मैंने आपको समझाया था, ठीक है, लेगून झील है। इसी झील में बच्चों एक आइलैंड है श्रीहरिकोटा नाम का, ठीक है, श्रीहरिकोटा, श्रीहरिकोटा आइलैंड है। इस पर ही सतीश धवन स्पेस सेंटर अंतरिक्ष केंद्र स्थित है, जो कि भारत का एकमात्र सैटेलाइट लॉन्च स्टेशन है। यहां से जितने भी उपग्रह वगैरह लॉन्च किए जाते हैं वो यहीं से किए जाते हैं, तो ये बात आपको याद रखना है, ठीक है, काफी महत्वपूर्ण है। कहां पर है? आंध्र प्रदेश तमिलनाडु की बॉर्डर पर स्थित है, श्रीहरिकोटा आइलैंड है और यहां पर ही सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है। यहां आप देख सकते हैं ये पूरी पुलिकट लेक है, है ना, काफी बड़ी लेगून झील है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से असत्य को छांटिए, कौन सी झील कहाँ है या फिर नहीं है, इसको आपको बताना है, ठीक है। असत्य छांटना है, गलत वाला देखना है। सांवर झील राजस्थान में ही स्थित है, एक खारे पानी की झील है और सर्वाधिक लवणता, सर्वाधिक खारापन जिस झील में है वो झील है सांवर झील, आपको याद रखना है। लोनार झील मध्य प्रदेश में, तो ये रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। लोनार झील अभी हमने डिस्कस किया, ये कहां पर है बच्चों? ये महाराष्ट्र में स्थित है, महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। जबकि चिल्का झील उड़ीसा में बिल्कुल सही है, कोल्लेरू कहां पर है? आंध्र प्रदेश में बिल्कुल सही है। तो बी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। ये गलत लिखा हुआ है, मध्य प्रदेश में लोनार झील नहीं है, ये महाराष्ट्र में स्थित है, उल्का पिंड के पृथ्वी पर टकराने के पश्चात बनी एक झील है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इनमें से किस झील में नौकायन प्रतियोगिता का आयोजन होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों बेम्बनाद झील, ठीक है। बेम्बनाद झील ये बच्चों केरल में स्थित एक झील है, लेगून झील है, ठीक है, केरल की। अभी मैंने आपको बताया था केरल में जो झीलें हैं, लेगून झीलें, इनको कयाल कहा जाता है, ठीक है। तो बेम्बनाद झील में बच्चों एक वेल, वेलिंगटन द्वीप है, वेलिंगटन, वेलिंगटन आइलैंड है या फिर वेलिंगटन द्वीप है, ठीक है। और यहाँ पर ही प्रतिवर्ष नौकायान प्रतियोगिता कराई जाती है, तो याद रखना है। और भारत की सबसे लंबी झील है बच्चों ये, जो वेलिंगटन झील है, झील है करीब पंचानवे अंठानवे किलोमीटर लंबाई की ये झील है और काफ़ी महत्वपूर्ण झील है। कई बार यहाँ से एग्जाम पर क्वेश्चन आते हैं और यहाँ पर नौकायान प्रतियोगिता का भी आयोजन किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं बेम्बनाथ, ठीक है, यहाँ पर ये केरल राज्य है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की किस झील के किनारे प्रसिद्ध मेले का आयोजन किया जाता है? ठीक है, तो पुष्कर मेले का आयोजन किया जाता है, ऐसा क्वेश्चन होना चाहिए, ठीक है। तो सांभर झील है, पुष्कर झील है, डल झील है, लोकटक झील है। तो राजस्थान में बच्चों पुष्कर झील है, जहां पर पुष्कर मेला लगता है, काफी प्रसिद्ध है पुष्कर मेला, है ना, हिंदुओं का काफी पवित्र स्थान है ये पुष्कर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर पुष्कर मेला का आयोजन होता है, अजमेर के अंतर्गत ये आता है, आपको याद रखना। और प्रति वर्ष जो देखेंगे आप अक्टूबर नवंबर, है ना, अक्टूबर नवंबर, अक्टूबर और नवंबर महीने में इस मेले का आयोजन होता है, आपको याद रखना है। कहां पर है? राजस्थान में ये झील देखने को मिलती है। अगली झील है, अभी डिस्कस कराई थी मैंने, चिल्का झील किस राज्य में स्थित है, ठीक है, काफी महत्वपूर्ण झील है। आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल या फिर महाराष्ट्र। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, उड़ीसा राज्य के अंतर्गत चिल्का झील स्थित है, जो कि भारत की सबसे बड़ी लेगून झील है या फिर खारे पानी की झील है, ठीक है। भारत की सबसे बड़ी लेगून झील है, आपको याद रखना है, ठीक है। चिल्का झील खारे पानी की झील है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये उड़ीसा राज्य है और यहाँ पर ही आपको बंगाल की खाड़ी से लगी हुई ये झील देखने को मिलेगी, सबसे बड़ी झील है। देखिए कितने बड़े बच्चों क्षेत्रफल पर ये फैली हुई झील है, चिल्का झील, आपको याद रखना है, ठीक है। इस प्रकार से देखिए ये कनेक्ट होती है अरब सागर से, अरब सागर बोल रहा हूँ सॉरी, बंगाल की खाड़ी से ये कनेक्ट होती है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए इसका माउथ है, यहाँ से इस प्रकार से कनेक्ट है और यहाँ से ही इसका पानी अंदर जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, विश्व प्रसिद्ध खारे पानी की झील जो सांवर झील है किस राज्य में स्थित है? ठीक है, सांवर झील, इसकी कुछ विशेषता भी है, अभी हम डिस्कस करेंगे, पहले हम आंसर देख लेते हैं। तो जो सांवर झील है बच्चों, ये सी आंसर इसका हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान में सांवर झील या फिर सांवर लेक स्थित है। इसकी अब विशेषता क्या है? सांवर झील की विशेषता ये है कि ये सर्वाधिक लवणता वाली झील है भारत की। देखिए यदि एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए सर्वाधिक लवणता, सर्वाधिक लवणता वाली झील मतलब सर्वाधिक जिसमें खारापन है, सैलिनिटी है, वो झील कौन सी है? सावर। यदि पूछ लिए जाए सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है तो वो है चिल्का, ठीक है। सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है तो बूलर, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा इससे नमक का उत्पादन भी किया जाता है, ठीक है, नमक भी बनाया जाता है इन झीलों से। इसके अलावा राजस्थान की कुछ अन्य झीलों की बात करा, करी, करा, करूँ खारे पानी की तो डीडवाना हो गया है ना, पंच, पंचभद्रा हो गया, लुनकर नसर हो गया, तो ये सब खारे पानी की झीलें। इसके अलावा कुछ मीठे पानी की भी झीलें देख लीजिए, जैसे जयसमंद, राजसमंद, ठीक है, पिछोला, आना सागर, फाई सागर, सिलसेड, नक्की, ठीक है, बहुत सारी झीलें हैं, आप पढ़ सकते हैं, फतेह सागर, उदय सागर वगैरह। इसके अलावा जो जयसमंद झील है ये राजस्थान की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर या फिर मीठे पानी की झील है या फिर लेक है, ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये राजस्थान की सारी झीलें हैं, आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी झील भारत के दो राज्यों में फैली हुई है? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको डिस्कस कराया था, जो पुलिकट लेक है बच्चों, ये मैक्सिमम इसका हिस्सा इसका आंध्र प्रदेश में आता है और कुछ हिस्सा इसका तमिलनाडु में भी आता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पुलिकट लेक जो है, ठीक है, तो ये दो राज्यों में फैली हुई लेक है, आपको याद रखना है। आगे देखते हैं, निम्न में से किस झील को रहस्यमयी झील के नाम से भी जाना जाता है? ठीक है, रहस्यमयी तो अच्छा क्वेश्चन है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? रूपकुंड झील, सी आंसर इसका हो जाएगा, रूपकुंड झील। बच्चों ये कहां पर है? ये उत्तराखंड राज्य में स्थित एक झील है जिसको रहस्यमयी झील के नाम से जाना जाता है, आपको याद रखना है। क्यों इसको रहस्यमयी बच्चों झील बोलते हैं? इस झील के किनारे 500 से अधिक नर कंकाल देखने को मिले थे, ठीक है, 500 से अधिक नर कंकाल, नर कंकाल देखने को मिले थे, इस कारण से इसको रहस्यमयी झील, झील के रूप में बोला जाता है, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। रूपकुंड झील इसका नाम है, आपको याद रखना है, ठीक है। देख लीजिए यहां पर आप देखेंगे ये उत्तराखंड राज्य है, एक पर्वतीय प्रदेश है। इसके अलावा कुछ अन्य झीलें भी हैं, जैसे नैनीताल झील, देवताल झील, ताल ताल के नाम पर यहाँ पर आपको झीलें देखने को मिलती हैं, सात ताल, भीमताल, खुरपा ताल, रूपकुंड ताल, नौकुचिया ताल, ये सभी झीलें जो हैं ये उत्तराखंड के बच्चों झीलें हैं, थोड़ा सा आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? तो ये भी काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सबसे हाईएस्ट लेक, हाईएस्ट है ना, सबसे ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, जो चोलामू लेक है बच्चों, ये सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है। किस राज्य में है? तो जो चोलामू लेक है ये सिक्किम राज्य में स्थित है, आपको याद रखना है। लगभग 5330 मीटर की ऊंचाई पर बच्चों ये स्थित है, याद रखना है। इसके अलावा कहां पर है? सिक्किम राज्य में, सिक्किम राज्य में ये स्थित लेक है। इसके अलावा यहाँ से तिस्ता नदी का भी ओरिजिन होता है, जो कि ब्रह्म, ब्रह्मपुत्र में जाकर के मिलती है, रंगपुर बांग्लादेश, रंगपुर बांग्लादेश में जाकर के किसमें मिलती है? ब्रह्मपुत्र नदी में जाकर के मिलती है, ठीक है। तो तिस्ता नदी का ओरिजिन भी यहाँ से ही होता है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत व चीन के बीच विवादित पेंगोंग लेक है? अक्सर न्यूज में रहती है, फाइव फिंगर लेक के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो लद्दाख वाला जो रीजन है यहाँ पर ये पेंगोंग लेक देखने को मिलती है, काफी महत्वपूर्ण झील है, एग्जाम में भी काफी बार क्वेश्चन आया है क्योंकि अक्सर न्यूज में रहती है, चीन और भारत के बीच में विवादित है, ठीक है। तो कहां पर है बच्चों? ये लद्दाख में है। सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, कई बार एग्जाम में आया है। इसको फाइव फिंगर लेक के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। चीन और भारत के बीच में विवादित ये झील है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए तो बच्चों ये थे हमने यहाँ पर 14 या फिर 14 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, ठीक है। और जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बार-बार झीलों से या फिर भारत की लेक से बनते हैं वो मैंने यहाँ पर कवर करा है। इसी प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं और कुछ अन्य झीलों के बारे में भी डिटेल बताइए। तो रिवीजन के हिसाब से बहुत अच्छी सीरीज है हमारी 10 Question Series, ठीक है। तो इसको आप हमारी सीरीज को फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझसे geography पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर और रूट एप्लीकेशन पर मुझसे जुड़ करके geography पढ़ सकते हैं। मेरा इंडिविजुअल बैच भी वहाँ पर मिल जाएगा और हमारा आरंभ बैच भी अभी एक फाउंडेशन बैच स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जो हमारी ऐप्स हैं यहाँ से आप सारी डिटेल देख सकते हैं या फिर हमारे टोल फ्री नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए। इसके अलावा आज का वीडियो लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।